Assalamulaikum वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम Cellular adaptations कंटिन्यू करते हैं, जिसमें सबसे पहले हम बात करेंगे metaplasia के बारे में। तो metaplasia बेसिकली दो वर्ड से मिलकर बना है, एक तो मेटा और एक प्लेजिया। तो मेटा की मीनिंग होते हैं ट्रांसफॉर्मेशन के, प्लेजिया की मीनिंग होते हैं ग्रोथ ऑफ न्यू सेल के। अब ये कैसे हो रहा है, देखिए, एक एग्जांपल देखें कि नॉर्मली जो कोलमनार एपिथेलियल सेल्स किसी भी पर्टिकुलर लोकेशन पे समझ लें, एक रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट है, उनमें ciliated columnar epithelial cells present होते हैं, तो ये इसको रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट कंसिडर कर लें। तो ये कोलमनार एपिथेलियल सेल्स प्रेजेंट है, कोई भी एक्सटर्नल स्टिमुलाई आया, स्ट्रेस पड़ा, तो उसके नतीजे में क्या होने लगा, नई सेल्स की ग्रोथ होने लगी। लेकिन नॉर्मली जो कोलमनार एपिथेलियल सेल्स थे उनकी जगह कोई और सेल बनने लगे। तो ये देखें यहाँ पे स्क्वैमस सेल्स बनने लगे और धीरे धीरे इन्होंने जो कोलमनार सेल्स थे उनको पूरी तरीके से रिप्लेस कर दिया और उनकी जगह पूरा एक स्ट्रेटिफाइड स्क्वैमस metaplasia होगा। स्ट्रेटिफाइड स्क्वैमस एपिथेलियल सेल्स ने पूरी तरीके से रिप्लेस कर दिया कोलमनार सेल्स को। This is called as metaplasia और द स्क्वैमस metaplasia. अब ये देखें, अभी तक हमने Cellular adaptation की जितनी भी, अ, अ, जितने भी टाइप्स डिस्कस किए थे, चाहे वो Hypertrophy हो, चाहे वो Hyperplasia हो, चाहे वो Atrophy हो, उनमें उन्हीं नॉर्मल सेल्स जो किसी पर्टिकुलर लोकेशन में प्रेजेंट थे उनमें तब्दीली आ रही थी। जैसे Hyperplasia में हमने देखा था कि नॉर्मली वहाँ पे जो सेल्स प्रेजेंट थे उनका नंबर इंक्रीज़ कर रहा था। इसी तरह से Hypertrophy में साइज़ उसी किसी भी पर्टिकुलर लोकेशन पर जो नॉर्मली सेल्स प्रेजेंट थे उनका साइज़ इंक्रीज़ कर रहा था। लेकिन इन दिस केस इसमें क्या हो रहा है metaplasia में कि जो नॉर्मली कोलमनार सेल्स थे या डिफरेंट कोई भी सेल्स प्रेजेंट थे किसी भी पर्टिकुलर लोकेशन पे, उनकी जगह कोई और टाइप के सेल बन रहे हैं। This is the case with metaplasia. तो यही metaplasia कहलाता है। अब इसकी डेफिनेशन देखते हैं। तो metaplasia क्या है? Metaplasia is reversible change. इसमें क्या होता है, in which one differentiated cell type epithelial और mesenchymal is replaced by another type. तो इसमें सिंपल है, रिवर्सिबल चेंज है क्योंकि Cellular adaptation है, जितनी भी Cellular adaptation होती हैं सारी रिवर्सिबल होती हैं, नॉर्मल सेल्स में दोबारा से ट्रांसफॉर्म हो सकते हैं। अगर स्टिमुलाई शॉर्ट पीरियड टाइम के लिए हो, ज़्यादा सीवियर ना हो और स्टिमुलाई को रिमूव कर दें तो नॉर्मली सेल्स में ट्रांसफॉर्म हो सकते हैं, दोबारा नॉर्मलाइज हो सकती है कंडीशन। तो बेसिकली क्या है, एपिथेलियल या मीसेनकाइमल सेल्स का एक टाइप दूसरे टाइप में चेंज होगा और जो कि रिवर्सिबल चेंज होगा, that is called as metaplasia. अब इसकी टाइप्स देखते हैं। तो इसके दो तरह के टाइप्स होते हैं, एपिथेलियल और मीसेनकाइमल, जैसे कि हमने इसकी डेफिनेशन में पढ़ कर आए हैं। तो इन दोनों में से भी सबसे ज़्यादा कॉमन क्या होता है, एपिथेलियल ज़्यादा कॉमन होता है, एपिथेलियल metaplasia. अब एपिथेलियल metaplasia को दो तरह का होता है, ठीक है, एक होता है स्क्वैमस और एक होता है कोलमनार metaplasia. अब इसको नाम किस बेसिस पे दिया गया है, बेसिकली डिफरेंट टाइप के एपिथेलियल सेल्स हैं, मतलब क्यूबॉइडल है, कोलमनार है, स्क्वैमस है, ट्रांजिशनल है, different types of epithelial cells are there. तो basically depending on the type of epithelial transformed, यानी कि ट्रांसफॉर्म होके जो एपिथेलियल बनेगा, ठीक है, जैसे कि कोलमनार सेल थे, कोलमनार की जगह स्क्वैमस बना तो हम उसे स्क्वैमस metaplasia कहेंगे। इसी तरह से कोई और टाइप का सेल था, एपिथेलियल सेल था, तो वो ट्रांसफॉर्म होकर स्क्वैमस बना तो उसको स्क्वैमस metaplasia कहेंगे। इसी तरह से कोलमनार अगर सेल फाइनली बन रहा है तो उसे कोलमनार metaplasia कहेंगे। और अगेन स्क्वैमस और कोलमनार में स्क्वैमस ज़्यादा कॉमन होता है और स्क्वैमस में भी कौन सा ज़्यादा कॉमन होता है, कोलमनार टू स्क्वैमस जो है वो ज़्यादा कॉमन होता है।
अब इसके एग्जाम्पल देखते हैं स्क्वैमस Metaplasia की। तो इसकी थ्री, uh, मोस्ट इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल्स हैं, जैसे कि हैबिचुअल सिगरेट स्मोकर्स में आप देखें तो नॉर्मली हमें पता है हम, हम हमारी जो रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट होता है, uh, ब्रोंका है, ट्रैकिया है, तो उनमें ciliated columnar epithelial cells present होते हैं। But in case of habitual cigarette smokers, इनके सेल्स में क्योंकि रेगुलर, uh, जो है इरिटेंट होगा, इरिटेशन की वजह से क्या होगा कि जो हमारे कोलमनार सेल्स प्रेजेंट होते हैं नॉर्मली, उनकी जगह वो ट्रांसफॉर्म हो जाएंगे स्क्वैमस सेल्स में, जिसे स्क्वैमस Metaplasia कहेंगे। और देखिए पूरा ये इंटायर प्रोसेस दिखा रखा है कि किस तरह से कोलमनार सेल्स रिप्लेस हो रहे हैं और पूरी तरीके से रिप्लेस कर दिया है, अ, कोलमनार सेल्स को स्क्वैमस सेल्स ने, that is called squamous metaplasia. Next important example आती है, अ, अ, जैसे कि सलाइवरी ग्लैंड है, पैंक्रियाटिक डक्ट्स हैं, बाइल डक्ट्स हैं, तो इनमें नॉर्मली, अ, नॉर्मली इनमें सिक्रीटी कोलमनार सेल्स प्रेजेंट होते हैं। अगर स्टोन्स इनके अंदर, अ, में फॉर्म हो जाए इन डक्ट्स में, तो उनकी वजह से क्या होगा कि स्टोन जो है प्रेशर डालता है और प्रेशर की वजह से क्या होता है कि कोलमनार सेल्स जो हैं वो रिप्लेस होने लगते हैं और उनकी जगह स्क्वैमस सेल्स आने लगते हैं। अ, तो ये स्क्वैमस Metaplasia की एग्जाम्पल होगी। तीसरी इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल है विटामिन ए डेफिशिएंसी की। तो विटामिन ए डेफिशिएंसी में भी स्क्वैमस सेल Metaplasia देखा जाता है। कहाँ कहाँ? आइज़ में देखा जाता है और रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट में देखा जाता है। ठीक है, तो आइज़ में जो देखा जाता है उसको ज़ेरोफ्थैल्मिया कह देते हैं, जब ड्राइनेस बढ़ जाती है आइज़ में। So these are the three most important examples of squamous metaplasia. Next आता है कि Metaplasia जो है उसे डबल एज स्वार्ड कहा जाता है। क्यों कहा जाता है डबल एज स्वार्ड? क्योंकि ये जो है वो, अ, दोधारी तलवार इसलिए कहा जाता है क्योंकि एक एग्जाम्पल आप कंसिडर करें कि जिस तरह से हमारे रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट है, तो रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट में क्यों रिप्लेसमेंट हो रहा है? बेसिकली Metaplasia में स्ट्रेस पड़ रहा है। स्ट्रेस क्या है कि, अ, जो सिगरेट, अ, के इरिटेंट्स हैं वो इरिटेट कर रहे हैं कोलमनार सेल्स को, क्योंकि कोलमनार फ्रेजाइल इन नेचर होते हैं कोलमनार सेल्स, इसी वजह से वो तब्दील हो रहे हैं स्क्वैमस सेल्स में that are more specialised to bear the harmful और द एडवर्स कंडीशंस। ठीक है, दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़ आती है कि, अ, ये तो, ये तो फ़ायदे वाली बात हो गई कि अब स्क्वैमस सेल तब्दील हो गई ताकि वो एडवर्स कंडीशन को फेस कर पाएँ। तो लेकिन दूसरी इंपॉर्टेंट बात होती है कि जो निगेटिविटी, अ, एक तरह से निगेटिव कैरेक्टर, अ, मिल रहा है इसमें, वो ये है कि जो कोलमनार सेल्स हैं उनमें सीलिया होते हैं, वहाँ पे स्क्वैमस सेल्स, अ, म्यू-, म्यूकस सेल्स पाए जाते हैं जो कि नॉर्मली इन्फेक्शन को दूर रखते हैं, इन्फेक्शन को रिमूव करने में, डस्ट पार्टिकल को रिमूव करने में मदद करते हैं। लेकिन जब स्क्वैमस सेल्स यहाँ पे बन जाएंगे रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट में तो इसको, अ, म्यूकस का सिक्रीशन भी नहीं होगा और दूसरा इंपॉर्टेंट बात है कि सीलिया भी प्रेजेंट नहीं होंगे, इस वजह से रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन के चांसेस बढ़ जाएंगे। और यही रीज़न है कि Metaplasia को डबल एज स्वार्ड कहा जा रहा है। ठीक है, तो एक तरफ से यहाँ फ़ायदा भी हो रहा है और एक तरफ से यहाँ से नुकसान भी हो रहा है। दूसरी इंपॉर्टेंट बात है कि Metaplasia जैसे कि अगर स्टिमुलस जो है या स्ट्रेस जो है बहुत लंबे टाइम के लिए परसिस्ट करे, ठीक है, रुका रहे, तो उसके नतीजे में क्या होगा कि metaplasia get, can get transformed into cancer, यानी कि Metaplasia कंडीशन जो है कैंसर में ट्रांसफॉर्म हो सकती है। और एक इम्पॉर्टेंट इसके बीच का एक, एक और स्टेप होता है कि Metaplasia पहले Dysplasia में जाता है और फिर कैंसर बनता है। Dysplasia अभी हम डिस्कस करेंगे कि एक डिसऑर्डर टाइप का डेवलपमेंट होता है।
नेक्स्ट आता है कोलमनार metaplasia. तो इसमें यह है कि जो फाइनली सेल बनेगा वो कोलमनार होगा, तो उसको कोलमनार metaplasia कह देंगे। इसकी दो एग्जांपल है like Barrett oesophagus and intestinal metaplasia. तो बैरेट ईसोफेगस में भी ये होता है कि जो लोअर पार्ट होता है ईसोफेगस का, यूजुअली स्टमक का एसिड जो है उसका रिफ्लक्स होता है ईसोफेगस में, जिसकी वजह से जो नॉर्मली स्क्वैमस सेल्स प्रेजेंट होते हैं हमारे रेस्पिरेटरी आई मीन ईसोफेगस में, लोअर ईसोफेगस में, वो रिप्लेस होने लगते हैं कोलमनार सेल से। इंपॉर्टेंट एक और एग्जाम्पल है लाइक इंटेस्टिनल metaplasia होता है, जो हील्ड क्रॉनिक गैस्ट्रिक अल्सर्स हैं उनमें इंटेस्टिनल metaplasia देखा जाता है। मीन्स वहाँ पे भी जो नॉर्मल सेल्स प्रेजेंट होते हैं वो ट्रांसफॉर्म होने लगते हैं, जिसकी वजह से उसको metaplasia कहा जा रहा है। ठीक है, तो इस नेक्स्ट है मीजेनकाइमल metaplasia. मीजेनकाइमल सेल्स हमें पता है कि ये स्ट्रोमल सेल्स होते हैं, बेसिकली स्टेम सेल्स होते हैं जो कि कनेक्टिव टिश्यू डिफरेंट टाइप के सेल्स का फॉर्मेशन करते हैं, डिफरेंट टाइप के कनेक्टिव टिश्यू का, like cartilage, bone, adipose tissues का। तो अगर कहीं ये वाले सेल्स यानी कि कार्टिलेज, बोन या एडिपोज टिश्यूज़ का फॉर्मेशन हो लगे ऐसी जगहों पर जहाँ पर नॉर्मली ये प्रेजेंट नहीं होते हैं, तो उसे मीजेनकाइमल metaplasia में रखेंगे। तो इसकी क्या क्या एग्जाम्पल हो सकती है, लाइक मायोसाइटिस ऑसिफिकेंस है। तो मायोसाइटिस में हमें पता है myo word is use for the muscles and ossification जो ऑसिफिकेंस है वो यूज़ किया गया है बोन के लिए। तो अगर मसल्स में बोन का फॉर्मेशन होने लगे, बोनी टिश्यू का, तो वो मीजेनकाइमल metaplasia की एग्जाम्पल होगी। अक्सर देखा जाता है इंट्रामस्कुलर हेमरेज है या हेमेटोमा के बाद। दूसरी इंपॉर्टेंट है कि आर्टीरियल वॉल में अगर चेंजेस आने लगी तो ओल्ड एज में ये सेनाइल चेंजेस जो होते हैं उनकी वजह से आर्टरीज में सख्ती पैदा होने लगती है। क्यों? क्योंकि उनमें कैल्सिफिकेशन होने लगता है। तो बेसिकली अगर जो मीडियल वॉल है आर्टरीज के उनमें कैल्सिफिकेशन हो रहा है सेनाइल चेंजेस की वजह से, तो उसे मॉन्कीबर्ग्स मीडियल कैल्सिफिक स्क्लेरोसिस कहते हैं, which is an example of mesenchymal metaplasia. Next आता है Dysplasia. तो Dysplasia बेसिकली प्लेजिया का मतलब होता है ग्रोथ ऑफ न्यू सेल और डिस का मतलब होता है बैड डेवलपमेंट, यानी कि अगर कहीं पर बैड डेवलपमेंट हो रहा है, नई सेल्स तो बन रहे हैं लेकिन उनका डेवलपमेंट सही से नहीं हो रहा है, डिसऑर्डर्ड वे में हो रहा है, तो उसे Dysplasia की कैटेगरी में रखते हैं। ये ऑफन फॉलो करता है metaplasia को, Dysplasia को, और इसमें भी Dysplasia में जो कॉमन है वो आई मीन इसको जो कॉमन है वो एपिथेलियल सेल्स में देखा जाता है, और इसको जो है Dysplasia को एटिपिकल Hyperplasia भी कहा जाता है, क्योंकि इसमें बेसिकली क्या Hyperplasia को भी फॉलो करता है। अब नॉर्मली देखें कि नॉर्मल सेल्स हैं तो नॉर्मल सेल्स में किस तरह से डिस्प्लेजिक चेंज आता है, डिसऑर्डर्ड वे में सेल्स जो है वो फॉर्म होते हैं। तो देखिए अब एपिथेलियल Dysplasia जो है वो mild, moderate, severe, different gradings का हो सकता है on the basis of degrees of changes. तो डिग्री ऑफ चेंजेस क्या क्या हो सकते हैं, नंबर ऑफ लेयर सेल्स में बढ़ जाए, डिसऑर्डर्ड अरेंजमेंट हो जाए, जो बेसल पोलैरिटी है उसका लॉस हो जाए। बेसिकली सेल्स में जो है एपिथेलियल सेल्स में एपिको बेसल पोलैरिटी पाई जाती है, यानी कि एपेक्स और बेसल वाले पार्ट पे कुछ तरह की स्पेशियल अरेंजमेंट होती हैं जो कि हेल्प्स करती हैं सेल के फॉर्मे फंक्शन में। और अगर बेसल साइड पर उन पोलैरिटी का लॉस हो जाए तो उसको हम मेटाप्लेजिक चेंज की कैटेगरी में रखते हैं। तो और आ, हो सकता है नेक्स्ट कि सेलुलर एंड न्यूक्लियर प्लियोमॉर्फिज्म देखा जाए तो इनमें क्या हो सकता है कि सेल के शेप में, सेल के साइज़ में, या उसका न्यूक्लियस में, या उसकी स्टेनिंग प्रॉपर्टीज़ में किसी तरह की तब्दीलियाँ आएँ, तो ये भी अगर तब्दीलियाँ आ रही हैं तो वो भी डिस्प्लेजिक चेंज में रखा जाता है। दूसरा होता है न्यूक्लियस टू साइटोप्लाज्म का रेशियो जो है वो डिस्टर्ब हो जाए, चेंज हो जाए, बढ़ जाए, ठीक है। तो ये जो क्या हो सकता है, न्यूक्लियर हाइपरक्रोमेटिज्म हो सकता है। तो ये देखें इस तरह से अगर नॉर्मली हमें सेल्स माइक्रोस्कोप में नज़र आ रहा है सेल, और अगर ये नॉर्मल सेल है और डिस्प्लेजिक चेंज में क्या होगा, हाइपरक्रोमेटिज्म हो जाएगा, डार्कली स्टेन न्यूक्लियस नज़र आएगा। क्यों? क्योंकि क्रोमेटिन जो है वो बढ़ जाएंगे इस वजह से। और एक और चेंज है जैसे कि माइटोटिक एक्टिविटी बढ़ जाए तो ये भी डिस्प्लेजिक चेंज में आता है। तो कहने का मतलब बेसिकली इसमें पूरे में ये था, इनमें अगर किसी भी तरह के चेंजेस आ रहे हैं, नंबर ऑफ लेयर्स बढ़ रही हैं, डिसऑर्डर अरेंजमेंट हो रहा है, लॉस ऑफ बेसल पोलैरिटी है, या न्यूक्लियर साइटोप्लाज्म रेशियो जो है वो बढ़ रहा है, या प्लियोमॉर्फिज्म देखा जा रहा है, न्यूक्लियर हाइपरक्रोमेटिज्म देखा जाए, तो कहीं ना कहीं ये समझा जाता है कि सेल डिस्प्लास्टिक डिस्प्लेजिक चेंज में आ चुका है और अब वो कैंसर की तरफ बढ़ रहा है, ठीक है। और अब आते हैं इनके एग्जाम्पल, जो मोस्ट कॉमन एग्जाम्पल वो यूट्राइन सर्विक्स और रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट में देखा जाता है। So this is all about dysplasia and metaplasia. So we have completed cellular adaptations.